नमस्कार साथियों, आज के इस एपिसोड में मैं बात करने वाला हूं एनएफएल यानी कि National Fertilizers Limited में जो नोटिफिकेशंस रिलीज हुई है Non-Executive Post के लिए, जिसमें Store Assistant पोस्ट के लिए भी वैकेंसीज को रिलीज की गई है, जिसके लिए अलग-अलग एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस वाले कैंडिडेट एलिजिबल हैं फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। तो ऐसे में कंफ्यूजन आती है सिलेबस को लेकर के, क्या पढ़ें क्या छोड़ें, एजुकेशनल बैकग्राउंड के हिसाब से पढ़ें या फिर Store Assistant पोस्ट के लिए अलग से कोई सेपरेट सिलेबस होती है। इसके बारे में तो हमने अलग से डिटेल में वीडियोस को बनाया है और जिसमें हमने बातें भी किया है आप सभी से एग्जामिनेशंस पैटर्न, सिलेबस के बारे में। ऑब्वियस सी बात है कि Store Assistant पोस्ट के लिए अलग से सेपरेट सिलेबस है, जिसको कि आप लोग पढ़ करके अच्छे से आसानी से इस एग्जामिनेशंस को क्वालिफाई कर सकते हैं, अगर सही स्ट्रेटेजी के साथ सही तरीकों से बेसिकली एग्जामिनेशंस का preparation की जाए तो। साथ ही साथ अगर preparation करने के दौरान आपको इस एग्जामिनेशंस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मिल जाए, चाहे वो सैंपल पेपर हो या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के फॉर्म में हो, तो और भी preparation में चार चांद लग सकता है। दोस्तों, हमने इससे पहले एक और वीडियोस को अपलोड किया था जिसमें हमने बातें की थी NFL non executive store assistant post के लिए सिलेबस और एग्जामिनेशन पैटर्न के बारे में, जिसको हमने बहुत ही आसान और डिटेल में बेसिकली आप सभी से, अ, शेयर किया था सारा इंफॉर्मेशंस को। और उसी वीडियोज में हमने आप सभी से एक क्वेश्चंस भी पूछा था कि कितने लोग चाहते हैं कि Store Assistant पोस्ट के लिए प्रिपरेशंस के लिए पेड बैच आए। तो मैक्सिमम कैंडिडेट ने रिक्वेस्ट किया है हमारे यूट्यूब वीडियोस के कमेंट सेक्शंस में कि सर पेड बैच लाइए, हम लोग प्रिपरेशंस करना चाहते हैं। तो आप सभी के रिक्वेस्ट को ध्यान में रखते हुए हमने अपने टीम के साथ मीटिंग किया। इसके बाद फाइनल डिसीजंस हम लोगों ने लिया है कि NFL Store Assistant post के सिलेबस के लिए जो पेड बैच है उसको लॉन्च हम लोगों ने कर दिया है। अगर आप लोग चाहते हैं ज्वाइन होने के लिए तो सिंपल में Google Playstore से SK TUTORIAL ऐप को डाउनलोड करके बैच में एनरोलमेंट ले सकते हैं। अभी मैं डिटेल में बातें करने वाला हूं कि इस बैच में आपको क्या-क्या मिलेंगे, क्या रहनी चाहिए आपका प्रिपरेशंस का परफेक्ट स्ट्रेटेजी और किस तरह से आप preparation कर सकते हैं। तो सभी कुछ को बहुत ही आसान भाषा में आज के इस एपिसोड में समझेंगे। तो इस एपिसोड को डिटेल में शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आप सभी से, अगर आप लोग हमारे SK TUTORIAL YouTube channel पे पहली बार विजिट किए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस चैनल को अपना बना लीजिए।
और अगर आपको ये वीडियोज पसंद आता है तो इस वीडियोज को लाइक कर सकते हैं और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर सकते हैं। हो सके तो अपना एक फेवरेट सा व्हाट्सएप ग्रुप अगर है तो उसमें भी इस वीडियोज के लिंक को शेयर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसी विचार के साथ आज के इस एपिसोड की शुरुआत करते हैं। अगर बात करें NFL non executive post store assistant के बेसिकली सिलेबस के बारे में, तो हम लोगों ने ऑलरेडी पिछले एपिसोड में सिलेबस को देखा था। नॉर्मल नॉन टेक्निकल के तो सिलेबस जो होते हैं होते ही हैं, लेकिन जो मेन सिलेबस है, जो 100 मार्क्स के क्वेश्चंस बनेंगे वो होंगे आपका यहां पर basics of store management and inventory control. तो इसको हमने दो पार्ट में बांटी थी जब सिलेबस वाले टॉपिक पे बात कर रहे थे, तो जैसे store keeping objectives, importance, functions, types of stores, यानी कि टोटल पेपर तो थ्योरेटिकल ही होंगे, लेकिन आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो बनते हैं यहां से, वो सब चीजें आपको बेसिकली कैसे बनते हैं क्वेश्चंस, कैसे पढ़ाई करनी है, कौन-कौन से टॉपिक हैं, सभी टॉपिक को हम लोग डिटेल में समझेंगे। देखिए दोस्तों, इस पोस्ट के लिए प्रिपरेशंस करना बहुत कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, लेकिन सिलेबस चूंकि कह सकते हैं कोई डायरेक्ट सब्जेक्ट से रिलेटेड नहीं है, कोई डायरेक्टली कोर्स से रिलेटेड नहीं है, इनडायरेक्ट वे में रिलेटेड है, तो बेसिकली सभी लोगों के लिए प्रिपरेशंस करना आसान नहीं होगी, क्योंकि इस पोस्ट के लिए आर्ट्स बैकग्राउंड वाले भी स्टूडेंट भी एलिजिबल हैं, बीएससी वाले स्टूडेंट भी एलिजिबल हैं, यानी कि साइंस बैकग्राउंड वाले, कॉमर्स बैकग्राउंड वाले भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं इस पोस्ट के लिए फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। तो सभी एजुकेशनल बैकग्राउंड वाले कैंडिडेट के लिए आसान नहीं होगी इस टॉपिक के सिलेबस को कवर करना खुद से, क्योंकि एग्जामिनेशंस पैटर्न को जब तक आप नहीं समझेंगे, एग्जामिनेशंस के लेवल को नहीं समझेंगे, एग्जामिनेशंस के नेचर को जब तक आप नहीं समझेंगे कि किस तरह से ये क्वेश्चंस पूछते हैं इस एग्जामिनेशंस में, तब तक आप प्रिपरेशंस कैसे कर सकते हैं। हाँ, नॉलेज को गेदर कर सकते हैं इस टॉपिक को पढ़ करके, लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह के आते हैं इस एग्जामिनेशंस में, वो सबका आइडिया लगेगा बेसिकली जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देखेंगे, जब आप एमसीक्यू क्वेश्चंस को लगाएंगे, तब आपको एक आइडिया लगेगा। और दोस्तों सिर्फ ये ही टॉपिक नहीं है, बल्कि बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर नॉलेज के भी कुछ टॉपिक से क्वेश्चंस देखने को मिले थे प्रीवियस ईयर में। इसके बाद यहां पर आपको यहां पर बेसिक अकाउंटिंग प्रिंसिपल से रिलेटेड भी क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। हालांकि ये ऑप्शनल है, लेकिन ये टॉपिक भी यूजफुल है, कभी-कभी इधर से भी क्वेश्चंस देखने को मिल जाता है। तो इसका फायदा कॉमर्स बैकग्राउंड वाले कैंडिडेट जनरली उठा लेंगे ज्यादा, लेकिन कोई बात नहीं है, बहुत बेसिक लेवल की ही बेसिकली क्वेश्चंस रहते हैं।
तो दोस्तों अब बात करते हैं बेसिकली बैच में जो आप लोग ज्वाइन होंगे उसमें आप लोगों को क्या-क्या चीजें मिलने वाली है। बैच के बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन सब मैं दे देता हूं ताकि आप लोग इत्मीनान से आराम से बैच में इनरोलमेंट ले सकें। दोस्तों SK TUTORIAL app को डाउनलोड करने के बाद जब आप लोग बैच में इनरोलमेंट लेंगे तो उसमें आप सभी को सबसे पहले तो कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, लाइव क्लासेस भी मिलेंगे, रिकॉर्डेड क्लासेस भी मिलेंगे। इसमें आपका संपूर्ण तैयारी जिसको कहते हैं कंप्लीट preparation, टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों पार्ट का कराई जाएगी, पहला बात। दूसरा बात क्या, आपको जो भी क्लासेस होंगे उसके पीडीएफ नोट्स भी दिए जाएंगे। तीसरा बात क्या कि लाइव आप सभी से इंटरेक्ट करके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया जाएगा। डाउट क्लियरिंग सेशन रखा जाएगा अगर रिक्वायर्ड होगा तो संडे को जनरली, ठीक है, अगर रिक्वायर्ड होगा तो, ये ऑप्शनल है। इतना चीजें आप सभी को मिलेगा। इसके बाद सैंपल पेपर या प्रैक्टिस सेट कह लीजिए वो मिलेंगे, ठीक है। तो इतना चीज करने के पीछे बेसिकली ऑब्वियस सी बात है अकेला कोई इंसान तो नहीं कर सकता है, तो इसके पीछे टीम भी काम करेगी। तो इसीलिए बेसिकली बैच को फ्री में मैं नहीं कर सकता क्योंकि बैकएंड में टीम होती है, काम करती है, टाइपिस्ट हैं, जो भी हैं। तो बेसिकली यहां पर कुछ कैंडिडेट का कहना था कि सर फ्री में बैच लाइए, तो फ्री में अभी हम लोग उस तरह के बेसिकली कह सकते हैं स्टार्टअप नहीं है, उस तरह का कह सकते हैं हम लोग के पास फंडिंग कैपेसिटी नहीं है नेक्स्ट लेवल का जो हम लोग फ्री में अभी कर सकें। अभी ये ऑनलाइन दुनिया में स्टार्टिंग है मेरा। तो दोस्तों इन फ्यूचर अगर कभी रहेगा और करोड़ों में टर्नओवर SK TUTORIAL का तो देखा जाएगा, लेकिन फिलहाल अभी जो है बेसिकली उस स्थिति में नहीं पहुंचे हैं कि हम लोग फ्री में बैच को लॉन्च कर सकें, ठीक है। उम्मीद करते हैं सभी चीजें समझ में आ गई होगी। आप लोग जो है अगर बैच में इनरोलमेंट लेना चाहते हैं तो जल्द से जल्द Google Playstore से SK TUTORIAL app को डाउनलोड करके बैच में इनरोलमेंट लेकर के अपना preparation की शुरुआत कर सकते हैं। अभी जो है बेसिकली स्टोर वाला जो सेक्शंस होगा उसमें क्लासेस ब्लैंक दिख रहे होंगे, लेकिन वो बहुत जल्द ही क्लासेस होते हो जाएंगे और वो उसमें क्लासेस दिखने लगेंगे। उम्मीद करते हैं दोस्तों सभी चीजें समझ में आ गई होगी। अधिक जानकारी के लिए आप लोग हमारे admission helpline number पे भी कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। तो इसी विचार के साथ आज के इस एपिसोड में रखते हैं इतना ही। मिलेंगे बहुत जल्द ही अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।